हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल CivilMantraa में। साथियों, आप सभी को एक खुशखबरी देने आया हूँ यहाँ पे, क्योंकि आपका जो एक बहुत लंबा इंतज़ार था वो AKTU ने ख़त्म कर दिया है, बिल्कुल ख़त्म कर दिया है। आप सभी साथियों को बहुत बेसब्री से इंतज़ार था कि आपका NEW SYLLABUS कब आएगा, NEW SYLLABUS कब आएगा। बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे, तो आपको फाइनली NEW SYLLABUS आ गया है। आज मैं यहाँ पे बात करने वाला हूँ कि आपको NEW SYLLABUS में क्या-क्या चेंजेज हैं और क्या-क्या आपको ध्यान देने की बातें हैं और कैसे आप अपने स्टडी को आगे कंटिन्यू कर सकते हो, ठीक है। और आगे जो वीडियो जो है NEW SYLLABUS के कब से आने वाली हैं, तो ये सारी चीज़ें मैं साथियों आपको यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ। तो पहले साथियों मैं बात करूँगा आप चैनल, आप सिलेबस को कहाँ से डाउनलोड कर पाओगे और कैसे आप पढ़ पाओगे। तो आपको साथियों सिंपल से आपको गूगल पे आपको सर्च करना है AKTU syllabus, ठीक साथियों, सिंपल सा AKTU syllabus डालोगे, ठीक है। AKTU syllabus जैसे गूगल पे डालोगे आपको एक छोटा सा वेबसाइट आएगा, वीडियो के ऊपर ही आइएगा, ठीक है। तो यहाँ पे AKTU syllabus जैसे आप क्लिक करोगे वहाँ पे आपको ये पेज ओपन होगा। यहाँ से आप जाइएगा सिलेबस 24-25 में, ठीक है। यहाँ पे आपको जो थर्ड ईयर की APDATED syllabus है वहाँ पे आपको मिल जाएंगे। फिर आपको सिंपली यहाँ पे जो सिविल और एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग है यहाँ पे क्लिक करना है आपको सिविल इंजीनियरिंग का सिलेबस देखने के लिए। और साथियों यहाँ पे मैं बता दूं AKTU ने बहुत बड़ी गलती की है सिलेबस जारी करने से पहले, वो आप ध्यान दीजिएगा क्या आपको सही चीज़ें मिल रही है नहीं मिल रही है। आप डायरेक्ट सिलेबस पे जाओगे तो आप कंफ्यूज हो जाओगे, इसलिए वीडियो को स्किप मत करिएगा, ठीक है। क्या सिलेबस में गड़बड़ी है वो भी मैं बता दूं और आपको कैसे ध्यानपूर्वक सिलेबस को देखते हुए जाना है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे सिलेबस डाउनलोड कर लिया है, मैंने ओपन करने वाला हूँ, यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। आप यहाँ पे देखोगे साथियों, इन्होंने जल्दबाजी में सिर्फ फिफ्थ सेमेस्टर का ही यहाँ पे निकाला है उन्होंने, किसका, सिर्फ फिफ्थ सेमेस्टर का ही यहाँ पे उन्होंने सिलेबस निकाला है, सिक्स सेमेस्टर का भी निकाला भी नहीं है, ठीक है। ये आपको जल्दबाजी यहाँ पे ये की गई है और कई सारी गलतियाँ की गई हैं जो आपको बताने योग्य हैं। मतलब कि जब आप सिलेबस की ओर जाएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे आपको डायरेक्ट यहाँ पे सीरियल वाइज आपको यहाँ पे 14 सब्जेक्ट यहाँ पे डायरेक्ट लगातार देते हुए चले गए हैं। बट साथियों आपके पूरे 14 सब्जेक्ट 14 सब्जेक्ट नहीं पढ़ने हैं, आपको कौन-कौन सब्जेक्ट पढ़ने हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ, तो ध्यान से पढ़िएगा साथियों, ठीक है, ध्यान से देखिएगा वीडियोज को। पहली बात यहाँ पे आप देखेंगे, पहली बात आप यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे सब सीरियल नंबर 1 आया है, जो आपका है जियो टेक्निकल इंजीनियरिंग। क्या है जियो टेक्निकल इंजीनियरिंग, जिसका क्रेडिट आपको फोर्थ मिलेगा, ठीक है। और ये स्ट्रक्चरल एनालिसिस क्यों ECM जिसको बोलते हैं quantity estimation and construction management. तो ये साथी पहले भी कंपलसरी सब्जेक्ट थे, अभी भी कंपलसरी है, ठीक है, बट इन्होंने कोड चेंज किया है। अभी सिलेबस का हम साथियों बाद में डिटेल एनालिसिस करेंगे, इस वीडियो में नहीं करेंगे। पहले आप सिलेबस को डाउनलोड करना देख लीजिए और क्या गलतियां क्या समझेंगे वो आप देख लीजिएगा, ठीक है।
अब साथ ही यहाँ पे गलती क्या हुई है वो ध्यान दीजिएगा। अब थोड़ा सा आगे जाओगे तो इन्होंने इसके बाद यहाँ पे जो आपके लैब है वो रखे हैं, पहले कैड लैब, जियोटेक लैब और यहाँ पे आपका जो एस्टिमेशन की लैब है वो आपको यहाँ पे इन्होंने रखा है। बट उसके बाद आप देखोगे इन्होंने इनको थोड़ा सा गड़बड़ी क्या किया इन्होंने, यहाँ पे साथियों इनको इतने सब्जेक्ट में से सिर्फ आपको दो सब्जेक्ट ही पढ़ने हैं, ये सभी इलेक्टिव सब्जेक्ट हैं जिसमें से आपको सिर्फ दो ही सब्जेक्ट पढ़ने हैं, बट इन्होंने उसको कैटेगराइज अलग नहीं किया है, ठीक है, कैटेगराइज अलग नहीं किया है। तो ध्यान दीजिएगा साथियों, यहाँ से लेकर के यहाँ तक, ये यहाँ से लेकर के यहाँ तक आपका ये आपका इलेक्टिव वन है। कौन सा? इलेक्टिव वन है, ध्यान दीजिएगा ये इलेक्टिव वन है और यहाँ से लेकर के यहाँ तक आपका इलेक्टिव सेकंड है, ठीक है। आपको बताया गया क्लास में, क्लास में बताया गया, कॉलेज में बताया गया, ये आपका इलेक्टिव सेकंड है। अब इसका मतलब क्या है साथियों, तो आपको ध्यान दीजिएगा, ये जो इलेक्टिव वन है उसमें से आपको एक सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है, जो इलेक्टिव सेकंड है उसमें से आपको एक सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है। मतलब कि यहाँ पे आके टोटल आपको, ठीक है, यहाँ पे आपको टोटल यहाँ पे थ्री सब्जेक्ट यहाँ पे चूज करना है, ठीक, कितना, थ्री सब्जेक्ट यहाँ से, वन सब्जेक्ट यहाँ से, वन सब्जेक्ट यहाँ से, टोटल फाइव सब्जेक्ट ये पढ़ने हैं। और साथ ही यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, गलती और उन्होंने किया है, जो नॉन क्रेडिट सब्जेक्ट है उन्होंने यहाँ पे उन्होंने नहीं रखा है, वो आपके कॉलेज द्वारा बताया जाएगा आपको पढ़ना है कि नहीं पढ़ना है, ठीक है। बट यहाँ पे मैं कहूँगा सही हर जगह चल रहा है, ठीक है। मैकेनिकल में अदर जो ब्रांचेज है वहाँ पे नॉन क्रेडिट जो कोर्स हैं, जैसे आपका सी ओ आई है और एक है I T C S, ठीक है, वो आपके हर ब्रांचेज में चल रहे हैं, आप में भी चलेंगे, बट उन्होंने यहाँ पे दिया नहीं है। तो आपको साथ में इसको भी पढ़ते रहना है, इसको भी साथ में पढ़ते रहना है सी ओ आई या फिर I T C S में जो आपके कॉलेज में पढ़ाया जा रहा है, इसको मिस मत करिएगा, ये बहुत ही बड़ी गलती किया है इन्होंने, ठीक है। हर जगह हर सिलेबस में उन्होंने दिया बट इसमें नहीं दिया, ठीक है। तो इलेक्टिव वन में आपको concrete technology, modern construction materials, open channel flow, engineering geology, ठीक है, इन चारों में से आपको कोई भी एक सब्जेक्ट आपके कॉलेज द्वारा फिक्स किया जाएगा, ठीक है, आपके कॉलेज द्वारा ये सब्जेक्ट फिक्स किया जाएगा, उसमें से आपको एक सब्जेक्ट पढ़ना है। फिर नेक्स्ट ये चार सब्जेक्ट में से आपको एक सब्जेक्ट पढ़ना है, जैसे engineering hydrology, sensor and instrumentation technology in civil engineering, air and noise pollution, GIS and remote sensing. तो इसमें से भी आपको सिर्फ एक सब्जेक्ट पढ़ना है, वो आपके कॉलेज द्वारा फिक्स किया जाएगा, ठीक है साथियों। अब साथियों आप कॉलेज पता करिए आपके कॉलेज में कौन से इलेक्टिव सब्जेक्ट पढ़ाया जा रहा है, वो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए ताकि वो सब्जेक्ट की क्लास जल्द से जल्द शुरू हो जाए CivilMantraa चैनल पर, ठीक है। जल्द से जल्द कमेंट कर दीजिएगा। वो चैनल जैसे ही आपका सब्जेक्ट आप बताते हैं वैसे मैं आपको मैं अपडेटेड बोल रहा हूँ, आपको फिफ्टीन ऑफ अक्टूबर से आपके वीडियो अपलोड होना चैनल पर स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है।
तो आप जल्द से कमेंट कर दीजिए। और साथियों आपके लिए खुशखबरी है, यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और साथ में आपको एक whatsapp group का लिंक नीचे दिया गया जो आपके सिविल थर्ड ईयर के लिए है, वो आप उससे ज़रूर ज्वाइन हो जाइए, उससे ज्वाइन हो जाइए ताकि आपके CivilMantraa चैनल से हर जो आपकी स्टडी है वो कंप्लीट हो पाए और आप एग्जाम में अच्छे से अच्छे मार्क्स स्कोर कर पाओ। ठीक है साथियों, तो ये था आपका सिलेबस। आप देखेंगे तो सिलेबस साथियों ज़्यादा चेंज नहीं हुए, सभी पुराने ही टॉपिक रखे हुए हैं, बट पता नहीं इन्होंने कितना टाइम क्यों लगाया ये मुझे नहीं पता है। ठीक है, तो ये आप ध्यान दीजिएगा और ये सिलेबस को ध्यान दीजिए, सिलेबस से पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। और यहाँ पे चैनल पर जल्द ही जल्द आपको सारी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। पहले आपकी जियोटिक की जो क्लास है वो स्टार्ट हो जाएगी, फिर आपकी जो क्यू ई सी एम है वो अब आपके राकेश सर पढ़ाएंगे, वो आपकी कंप्लीट हो जाएगी। ठीक है, उसके बाद बचता है एयर एंड नॉइज पोल्यूशन, वो भी, और कंक्रीट टेक्नोलॉजी, वो भी मैं सारी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी जल्द से जल्द। ठीक है साथियों, मैं बता रहा हूँ ना फिफ्टीन ऑफ अक्टूबर से। तो आप whatsapp group को ज्वाइन कर लीजिए ताकि सारे वीडियोज आप तक मिलती रहें, पहुँचती रहें। ठीक है साथियों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।